मनुष बड़ा ही विचित्र प्राणी होता है जब हाथ खाली होते हैं तो आखों में स्वपन भरे होते हैं जब खोने को कुछ नहीं होता तो पाने के लिए प्रयास करता रहता है निर्भय होकर आगे बढ़ता है संकटों का चुनोतियों का सामना करता है किन्तु जब हाथ भर जाते हैं तो सुपन देखना ही बन कर देता है जो पा लिया उसे खोना दे इस भैसे संकटों का चुनोतियों का सामना करना बन कर देता है उस राह को ही छोड़ देता है जिस पर चल कर उसने सपलता पाई थी ये अनुचित है जीवन में कुई भी परिस्तिती हो कैसी भी अवस्था चुनोतियों को स्वीकार कीजी क्योंकि यदि आप चुनोतियां स्वीकार करोगे तभी आप इस संसार को कुछ देने योग्य बनोगे यदि सफल रहें तो इस संसार को एक सक्षम नेत्रुत्व देंगे यदि असफल रहें तो एक सीख कि क्या नहीं करना चाहिए तो जीवन में चुनोतियों को चुने चुनताओं को नहीं राधे राधे आप इस संसार में ऐसे कई लोगों को जानते होंगे जिने आप स्वार्थी मानते हैं जो आवशक्ता पढ़ने पर ही आपको स्मरण करते हैं अन्यता वर्षों तक कहीं दिखाई भी नहीं देने करता पड़ती है आज जोड़कर आपके सामने सज्ज रहता है बड़ा क्रोध आता है ना मन खिन्न हो जाता मन सी इस स्वर निकलता है कि इस इस व्यक्ति की सहायता ना करें दूआ ऐसा कभी मत कीजिए आप सोचेंगे क्यों कहरा हूं मैं समरण रखिएगा दीपक का स्मरण व्यक्ति केवल तभी करता जब अंदकार घैरा हो जाता उसे स्वार्थी मानकर स्वयम व्याकुल ना हूँ स्वयम को दीपक मानकर आनंदित होई भाग्यवान समझिए खुद को कि किसी को अवर्शक्ता पढ़ने पर आपकी याद आगा कि आप इस संसार में किसी की सहायता करने योग यह इस जीवन में किसी के स्वार्थी होने से स्वयम का दृष्टी को ना बढ़ना बस यह दृष्टी रखिए स्वयम के परमार्थ पर मन प्रसंद्न होकर बोले राधे राधे मनुष्य को जब सफलता मिलती है तब उसमें जाकता है एहंका और ऐसे में मनुष्य अकसर एक बात भूल जाता है जोपन सोचता है कि मैं मैं किसी के समक्ष क्यों जोखों और ऐसा इसलिए होता है कि मनुष्य एक महतुकूर्ण बात भूल जाता है कि इस संसार में इस जीवन में उसने जो भी प्राप्त किया है चुझ कर प्राप्त किया वालपन वे चलना सीखा तो इस धरा पर चुक कर गिर कर बढ़ो का आशीश लिया तो चुक कर किसान को सबसद काटने के लिए जुकना पड़ता मिए से पाणी निकालने के लिए पात्र को जुकना पड़ता बगवान से आशिरवात पराप्त करने के लिए उनके समक्ष छुकना पड़ता आंधियों में अब्रिक्ष सुरक्षत कैसे रहता है चुक्त सम्मान कैसे पाया जाता है चुक्त किसी के समक्ष जुकने का अर्थ स्वयम का आत्म सम्मान को देना नहीं उसका अर्थ होता है विनम्रत हम मनुष्य हैं और इस आकाश की उचाईयों तक पहुचने के लिए हमें किसी पक्षी की भाती पंखों की आवशक्ता नहीं बस जितना जुकेंगे उतना ही उपर उठेंगे प्यादेर परीक्ष एक ऐसी व्यवस्था जिससे मुझे आपको सब को कहीं न कहीं दोचार होना ही पड़ता है स्मरंग कीजे अपना बालपन आप परीक्षा देने बैठें अब कुछ बालक ऐसे होते हैं जो वर्ष भर परिश्रम करतें पड़ते हैं मन से परीक्षा देते हैं कुछ बालक ऐसे होते हैं जो अपने आसपास बैठे बालकों की नकल करते हैं और परीक्षा में उत्तिर्ण भी हो जाते हैं पुरा लगता है यह सोचकर कि कोई बिना किसी परिश्रम की परीक्षा में उत्तिर्ण कैसे हो सकता है इन तो स्मरण रखेगा जो नकल करते हैं वो परीक्षा में उत्तिर्ण हो सकते हैं सफल नहीं क्योंकि वो नकल करते हैं बिना प्रश्ण को समझें बिना उत्तर का तरीका निकाले यही हमारे साथ भी होता है हम हमारे जीवन में दूसरों को देखते हैं उनकी नकल करते हैं उनकी भाती ही बनने का प्रयास करते रहात कि इंतो ना हमारे जीवन में सफलता आती है ना आनन्दjak क्योंकि हम एक विशेश बात भूल जाएं कि प्रत्यék मनुष्य का व्यक्तित्व भिन्मध फिन्न होता है आप दूसरों की नकल करके अपना जीवन व्यतित कर सकते हैं कि इन तो यदी अपने जीवन में सफलता लानी यदी अपने जीवन में आनंद लाना तो स्मरंण रखिए स्वयम के प्रश्नु का उत्तर जीवन में स्वयम को ही खोजना होगा राधे राधे कभी वर्शा के कारण बने कीचड से होकर आप अपने घर गए पादुका पहनने के कारण आप उस कीचड से तो बच जाते हैं किन्त उन पादुकाओं द्वारा उड़ने वाली कीचड की बूंदे आपके वस्तरों को मैला कर ही देती किन्त फिर भी उन बूंदों से आपके वस्तर मैले हो जाएंगे इस कारण से आप पादुका पहनना तो नहीं छोड़ते हैं इसी प्रकार जीवन में कुछ ऐसे लोग भी आते हैं इन लोगों के कारण से मन को खिल्न करने के अवश्यक्ता नहीं है अवश्यक है यह सोचना कि आपको आपके पाव कीचड से बचाने या आपके वस्तर जीवन में गंभीर होना अच्छी बात किन तु हर बात को यदि गंभीरता से लेने लगोगे तो जीवन का आनन समाप्त हो जाएगा यह संसार अनित्य है यहाँ पर ऐसा कुछ भी नहीं जो सदा के लिए जिवित रहेगा तो जब तक यह जीवन है संतूश और आनन से जीएगा स्वयम पर चिटकने वाले कीचड पर ध्यान ना देगा बस आनन्द बाटते रहें मन प्रसंण होकर बोलेगा जीवन क्या है यह जीवन हम जन्म लेते हैं बड़े होते हैं हमारे माबाप हमें पालते हैं फिर उनके धन से हमारा बालपन बीचता फिर हम बड़े होते हैं, हम विवा कर लेते हैं हमारी संताने होती हम उनको पालते हैं फिर हम व्रिद्ध हो जाते हैं और एक दिन इस संसार से चले जाते हैं क्या यही जीवन है? आता होगा यह प्रश्णमन में कई बाद है न? अब तनिक जल की यात्रा देखें सागर से भाब बनकर उठता है मेग बनकर भरसता है फिर नदी बनकर पुना सागर में समावेश करता है तो कभी यह प्रश्ण नहीं करता कि उसका जीवन क्या है? उसका उदेश क्या है? हर भाब जीता है और दूसरों के लिए जितना बन सके देता जाता है जब सागर में होता है तो असंख्य जल जीवों को जीवन देता है जब सागर से भाब बनकर मेग बनता है तो किसानों को आशा देता है कि फसल उना उपचेगे जब वर्शा बनकर बरसता तो इस सूखी प्यासी धरा को सीचता और जब नदी में हुता तो किनारों पर बनस पतियों को जन्म देता विभी क्या जल कभी यह सोचता होगा कि उसका जीवन क्या है उसके जीवन का उदेश क्या नहीं वो बस अपना धर्म करता जाता और जितना हो सके सबको आनन देता जाता इसलिए जीवन में कभी ये प्रश्णमत कीजेगा कि ये जीवन क्या है इस जीवन का उदेश क्या है बस इस जीवन को जीए और जितना हो सके उतना सबको आनन दे मन प्रसन्न होकर बोलेगा राधे राधे ये ताला देख रहे हैं आप ये ताला प्रहार से भी खुला जा सकता है प्यार से भी खुला जा सकता है अर्था इस ताले को आप इस चाबी से भी खूल सकते हैं इस हतोड़े से भी खुला जा सकता है कि इन्तों खुलनी में अंतर होगे यदि आप इस ताले को प्रहार से खोलोगे तो यह पुना काम नहीं आएगा कि इन्तों यदि आप इसे चाबी से खोलोगे तो यह सदा काम आएक का अऐसे जीवन में संबन्ध कुछ इसी प्रकार होते हैं हमारे जीवन की आनंद रूपी धन के रक्षा करते हैं कि इन्तु प्रेम से ग्रोज से किया जाय 나올 तो फिर वो किसी काम के नहीं रहते हैं इसलिए उन्हें सदा प्रेम की चाबी से खोलिएगा है कि यह हर बार नया ताला ला सकते हैं नए संबंद्र नहीं ला पाएं राधे राधे